हेलो बच्चे लोग, सब कैसे हो? सब बढ़िया, सब मौज है? सब बच्चे लोग पूछ रहे थे भैया ये बताना, ये जो CA Foundation का ये जो न्यू syllabus आया है इसमें और ओल्ड syllabus के जो फाउंडेशन में Accounts है उसमें क्या आपका डिफरेंस आया है, ये थोड़ा सा बता दो। तो देखो भैया, मैंने ना एक छोटा सा ये शीट प्रिपेयर किया आपके लिए, आप डरो नहीं, ये शीट मैं आपको डिस्क्रिप्शन के लिंक में दे दूंगा, आप ले लेना, ठीक है ना। ये जो वीडियो बना है ना, इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ये मैं शीट डाल दे रहा हूँ, इसका लिंक आप उसको क्लिक करके डाउनलोड कर लेना। मैं आपको बस एक बार मोटा मोटा बताता हूँ कि क्या डिफरेंस हुआ है और आपके पढ़ने में क्या डिफरेंस आएगा, मैं समझाता हूँ। देखो, पहला जो अपना चैप्टर होता था ना, उसको हम लोग बोलते हैं थ्योरेटिकल फ्रेमवर्क बोल के आता है, थ्योरेटिकल फ्रेमवर्क। तो ऐसा नहीं है थ्योरेटिकल फ्रेमवर्क हट गया, आज भी थ्योरेटिकल फ्रेमवर्क है, उसमें सारे के सारे चीजें, बस क्या हट गया मैं बता रहा हूं। यहां पर ये जो अकाउंटिंग टर्मिनोलॉजी बोल के एक चैप्टर देता था, और हम लोग बोलते भी थे कि भैया ये ठीक है चैप्टर जिसके पास Accounts का बैकग्राउंड नहीं है उसके लिए बहुत अच्छा है, बाकी ऐसा कुछ नहीं है, तो ये वाला चीज हटा दिया वो लोग, वो लोग को भी समझ में आया था कोई खास इंपॉर्टेंस नहीं है। और उन्होंने क्या किया है, एक यूनिट नाइन था इंडियन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स बोल के, ये लोग ये हेड तो हटा दिया है, पर इसको ये जो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है ना इसके अंदर ही डाल दिया। तो बेसिक देखा जाए तो चैप्टर वन जो था वो जैसे का तैसा ही रह गया है, बस उसमें से वो अकाउंटिंग जो ग्लॉसरी था वो हटा दिया, टर्मिनोलॉजीज जो था वो हटा दिया। इसके अलावा अकाउंटिंग प्रोसेस बोल के आपका था, उसके अंदर अगर आप थोड़ा सा भी कंपैरिजन करोगे तो पहला वो जर्नल एंट्री ये वहां भी था, यहां पर भी जर्नल एंट्री है, लेजर था लेजर है, ट्रायल बैलेंस था ट्रायल बैलेंस है, सब्सिडरी बुक्स ये रहा, कैश बुक ये रहा, रेक्टिफिकेशन ये रहा, तो पूरा तो सेम रह गया भैया। हाँ पूरा सेम है। पहले भी बीआरएस था, आज भी बीआरएस अपने syllabus में है। पहले भी इन्वेंट्रीज था, आज भी इन्वेंट्री syllabus में है। पहले डेप्रिसिएशन था सिर्फ, देखो ये डेप्रिसिएशन था, concepts and accounting for depreciation, अब इसको चेंज करके कर दिया डेप्रिसिएशन एंड एमोर्टाइजेशन। तो वो इंटेंजिबल एसेट्स का जो एमोर्टाइजेशन वाला पार्ट है ना, ये इसके अंदर ऐड कर दिया है। तो ये एक्स्ट्रा आपको पढ़ना पड़ेगा, सिर्फ डेप्रिसिएशन पढ़ने से नहीं चलेगा, अब इसके अंदर एमोर्टाइजेशन वाला पॉइंट भी आपको पढ़ लेना पड़ेगा। ठीक है भैया, पढ़ लेंगे। उसके बाद देखो, पहले अकाउंटिंग फॉर स्पेशल ट्रांजैक्शन करके बोल रहा था, अब वो नाम ही हटा दिया, अब अंदर अंदर का चैप्टर सेम रहेगा। देखो पहले भी बिल्स था, आज भी बिल्स है। पहले आपके पास फाइनल Accounts था, अब आज भी देखो फाइनल Accounts दे रखा है, नॉन मैन्युफैक्चरिंग और वो दोनों ही है, मैन्युफैक्चरिंग दोनों ही है, पहले भी था अभी भी है। सेल ऑफ गुड्स जो है ऑन सेल और रिटर्न बेसिस, सेल और रिटर्न जिसको बोलते हैं, गुड्स ऑन अप्रूवल, ये चैप्टर पूरा पूरा रिमूव कर दिया, इसलिए मैंने रेड कर दिया, ये पूरा रिमूव हो गया, अब ये है ही नहीं, पढ़ना ही नहीं है। कंसाइनमेंट नाम का एक चैप्टर था, वो पूरा पूरा रिमूव कर दिया, वो है ही नहीं। Average due date, account current पूरा पूरा रिमूव कर दिया, अब ये है ही नहीं।
तो मोटा मोटा देखा जाए तो ये चार चैप्टर तो यहाँ से हटा दिया, अकाउंटिंग ग्लॉसरी यहाँ से हटा दिया और ये इंडेस यहाँ से हटा दिया, तो ये सारा चीज हटाया है। इसके अलावा फाइनल अकाउंट्स, पार्टनरशिप, कंपनी जो था वैसे का वैसे ही रखा, किंतु एडिशन भी हुआ है। असली तो अब समझना एडिशन, एडिशन देखो फाइनल अकाउंट्स है, एनपीओ भी है, ये नया ऐड किया है अकाउंटिंग फॉर इनकम्प्लीट रिकॉर्ड। ये पहले अपना इंटरमीडिएट लेवल में था, अब इसको यहाँ पर डाल दिए लोग, ठीक है ना, वही सिंगल एंट्री बोलते हैं। और ये काफी भारी चैप्टर ऐड किया है, मेरे को यार समझ में आ रहा है कि भैया आपके फाउंडेशन लेवल में काफी भारी चैप्टर ऐड किया है। अगर आप इसको पढ़ने जाओगे तो कम से कम आपको 20 घंटा तो डालना पड़ेगा, मतलब अगर मैं ही पढ़ाऊँगा तो मेरे को कम से कम 20 घंटा तो लग ही जाएगा कंप्लीट करने में। पार्टनरशिप में आपका जो बेसिक था ना वो सारा चीज तो है ही, ये लोग और भी पार्टनरशिप का जो इंटरमीडिएट में लोग ऐड कर रखा था ना वो पार्ट भी डाल दिया, डिसोल्यूशन। देखो ऐसे बोलने का तो डिसोल्यूशन बोल रहा है, इसके अंदर ये लोग सारा कहानी डिसोल्यूशन का ऐड कर दिया है। जो भी इंटरमीडिएट में था वो डिसोल्यूशन के अंदर आपका वो पीसमील डिस्ट्रीब्यूशन आता है, डिसोल्यूशन का अकाउंटिंग आता है, वो सारा डाल दिया है। ये कहानी भी बहुत लंबा डाल दिया है, मतलब पार्टनरशिप अब खुद में इतना लंबा हो गया, मतलब कुछ भी नहीं छोड़ा, पार्टनरशिप का सब कवर करवा दिया। कंपनी अकाउंट जो था पहले से इशू ऑफ शेयर था, डिबेंचर था, वो सब तो है ही, उसके अलावा ऐड कर दिया देखो bonus share, right share, redemption of preference share और रिडेम्पशन ऑफ डिबेंचर। अच्छा ये चेंज हुआ है भैया। हाँ अगर मैं इसको नट शेल में बात करूँ भैया, आप ये बताओ क्या क्या नहीं पढ़ना है ये बताओ। और स्पेशली क्या देखो नए syllabus में जो बच्चे आ गए हैं उनको तो मजा ही आ जाएगा, ठीक है, उनको तो फ्रेश ही पढ़ना है। किंतु मान लो कि आप पुराने syllabus के बच्चे हो और अगर आपको नया syllabus पढ़ना पड़े तो क्या फर्क हो जाएगा। तो देखो क्या क्या नहीं पढ़ना है। यूनिट थ्री ये जो अकाउंटिंग टर्मिनोलॉजी था ये नहीं पढ़ना है। यहाँ पर इंडियन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड ये हटा दिया था, पर इसको उसमें डाल दिया अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के अंदर ये लोग। इसके बाद सेल ऑफ गुड्स हटा दिया है, ऑन सेल और return, consignment, average due date, account current, ये सारा हटा दिया। और एक्स्ट्रा क्या पढ़ना है, डेप्रिसिएशन में अमोर्टाइजेशन पढ़ना है। ये रहा आपका सिंगल एंट्री, ये आपको एक्स्ट्रा पढ़ना है। पार्टनरशिप में डिसोल्यूशन का पोर्शन एक्स्ट्रा पढ़ना है, bonus share, right share, redemption of preference share and redemption of debenture, ये एक्स्ट्रा पढ़ना पड़ जाएगा। तो अगर आप नए हो तब तो ठीक है, नए बच्चे हो, डायरेक्टली syllabus में आ रहे हो, ठीक है, syllabus बढ़ गया है। अगर आप मेरे से बच्चे ही पूछ रहे थे भैया बताना नेट में syllabus बढ़ा है कि कम है, नेट में syllabus बढ़ गया। मैं ऐसे बोलूं, अगर मान लेते हैं फाउंडेशन में जितना भी आप पहले टाइम लगा रहे थे पढ़ने में, अब आपको थर्टी आवर्स कम से कम ज्यादा इन्वेस्ट करना पड़ेगा to complete this syllabus. Thirty hours कम से कम आपको ज्यादा इन्वेस्ट करना पड़ेगा, मतलब पंद्रह से बीस क्लास का एक्स्ट्रा खेल आपका बढ़ गया है।
और अच्छा अच्छा पॉइंट ऐड किया है। अब ये जो है ना काफी हद तक काफी भारी भरकम अकाउंट्स बन गया है, तो आपको इस पे मेहनत बहुत करना पड़ेगा तभी जाके इसे पेपर आपका ठीक से होगा। आई होप समझ में आ गया हो। अगर आपके मन में इससे रिलेटेड और कोई भी डाउट आ रहा है, अगर आपको और कोई भी पॉइंट जानना है, ठीक है ना, आप बेफिक्र रहो, आप कमेंट बॉक्स में मेरे को लिख के बताओ कि भैया ये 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 चाहिए मेरे को, कोई भी तकलीफ है, कोई भी डाउट है, कमेंट में लिखो, मैं आपको रिप्लाई करूंगा। कहीं पर भी आपके प्लानिंग में दिक्कत हो रहा है, कुछ समझ में नहीं आ रहा है, कमेंट में लिखो, मैं आपको करूंगा। मैं इतना ही बोलना चाहता हूं, अगर आप old syllabus के बच्चे हैं तो कृपया मेहनत करके दिसंबर 23 का एग्जाम निकाल लें, नहीं तो आपका बर्डन बढ़ जाएगा, आपको काफी कुछ पढ़ना पड़ेगा। देखने में तो गिन के बोलोगे 1 2 3 4 5 6 चीज बढ़ा है, 6 चीज नहीं बढ़ा भैया, 6 से बहुत बड़ा, ज्यादा ही बढ़ गया, क्योंकि बोला ना सिंगल एंट्री में दो मेथड सीखना पड़ेगा। ये डिसोल्यूशन वाला में भी लंबा चौड़ा कहानी है, और नीचे भी जो बोला है redemption of preferential debenture bonus right, इसमें काफी कहानी है। तो बस इतना ही है, कुछ भी डाउट हो कमेंट बॉक्स में लिखो, मैं आपको जरूर रिप्लाई करूंगा। Thank you so much, bye bye.